हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका अपना संसकारी सुमेथ फिर से स्वागत है आपका एक और नए फ्रेश एपिसोड में आउ कार चलाना सीखे के अब तक मैंने जितने भी एपिसोड बनाये हैं स्टार्टिंग फर्स्ट एपिसोड से कर रहा हूँ तो उसमें किस तरह से गाड़ी में बैठना है वो मैंने आपको बता दिया है उसके बाद गेर किस किस पोजिशन में होते हैं वो मैंने आपको बता दिया है किस तरह से क्लच होड़ना है बिना गाड़ी बंद की आराम आराम से वो भी बता दिया है और फिर उसके बाद चौतह एपिसोड में आपको ये बताया मैंने कि स्टेरिंग जो है उसको कैसे कंट्रोल करना है क्या पोजिशन रहती है स्टेरिंग पर अपने हाथ सही से रखने की अगर ये सारी चीजे आप प्रैक्टिस कर रहे हाँ आए यह बहुत बहुत अच्छी बात है तो क्लच और लगाया हमने यह पहला गेर तो अभी मैं थोड़ा सा व्यू जो है वह नीचे की तरफ को भी रखूंगा कि कैसे कैसे गेर लगेगा हमारा कित्ती कित्ती स्पीड पर आई होप आपको नीचे स्पीडो मिटर दिख रहा हो लेकिन स्पीडो मिटर की हमें ज़रूत नह चाहिए और कैसे कैसे लगाने वह मैं आपको सारा इसमें कवर करके दिखाऊंगा तो जैसे धीरे-धीरे क्लच छोड़के हमें आगे बढ़ा लेना है धीरे-धीरे हमने क्लच जो है वह छोड़ा और गाड़ी आगे बढ़ गई है अब मैंने बताया था कि रेस आपको करनी है ठीक है क्योंकि हमारे करीब चार दिन हो चुके है अल्रेडी हमें अंदाजा आ चुका है कि किस तरह से गाड़ी चलती है धीरे-धीरे और आगे स्ट्रेट लाइन में किस तरह से चलनी है तो वह चीज हमने देख लिए अब हलकी हलकी हम रेस देंगे रेस का रेस्प कि आवाज आने लगी ज्यादा इंजन को हमें प्रेशर में नहीं डालना और अगला जो गेर है वह करीब आई जैसे 14-15 की स्पीड आई हमने लगा दिया अगला गेर अब गाड़ी दूसरे गेर में आ गई है यह देखो और दूसरे गेर में जब लेंगे हम तो जो क्लच है क्लच को पहले के कंपेरिजन में ठोड़ा सा तेज छोड़ना है क्योंकि एकदम जटका नहीं जटका कभी भी नहीं लेना सिल्की जो मोशन था वो जो पहले ऐसे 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 था वो अब ऐसे हो जाएगा क्योंकि गाड़ी मुमेंटम पे आ चुकी है हमारा जो पहले बहुत दीरे दीरे छोड़ने का जो मक्सक्त था वो यही था कि हम जो यह गाड़ी बंद ना कर दे जो पावर डिलिवरी यह वह धीरे धीरे घाड़ी मोशन में आज़ा अब तो गाड़ी ओलराइडी मोशन में है तो इसी लिए मैं अम मोड़ देता हूँ गाड़ी को दुबारा से जगा थोड़ी सी कम है यहाँ पर इसलिए मैं इस तरह से आपको बता रहा हूँ यह देखिए कि गाड़ी मुर्ती भी रहे यह चीज़ सही है यह देखो ठीक है रेजदी पहला गेर है यह देखो रेजदी आई 14-15 की स्पीड इत्ती आवाज हुई इंजन की बस यह गेर हमारा दूसरा लग गया और गाड़ी आगे बढ़ गई धूल बहुत उड़ जाती है इस यह ऐसे मैं शीशे बंद कर रहा हूँ लेकिन आप इंग्नोर कर देना कोई बात नहीं ड्रै क्लिन हो जाएगी जब पूरी गाड़ी आप सीख लोगे कोई दिक्कत नहीं है अब आपको रेज देनी जैसा पहले गेर में रेस्पॉंस रहता एक्सेलरेटर का अब थोड़ा असा उतना कुईक नहीं होगा लेकिन आराम राम से आपकी गाड़ी आगे बढ़ेगी जैसे पहले जटके लेती रेस पर वो चीज नहीं होगी अब यह देखो गाड़ी चल रही है पहले के कंपैरिजन में थोड़ी ज्यादा स्पीड में च नहीं चाहिए तो ऐसे पोजिशन पर लिए रेस फिर से दी धीरे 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 और इंजन की आवाज सुनी अगर आपके मैं आर्पीम मेटर तो बहुत अच्छी बात है दो से धाई हजार आर्पीम पर मतलब आप यह समझेए घाई हजार आर्पीम पर आप पहला जो दो से धाई हजार और उसके बाद 2-5,500 पहला गयर 2000 दूसरा गयर 2000 तीसरा गयर 2-5,500 के बीच में इस तरह से आप चेंज करना उससे कहा है एवरेज बीच्छे और आपकी आधत भी डल जाएगी अब मैं ऐसा करता हूँ अब मैं फिलाज में रोड पे ले आता हूं गाड़ को पीछे इतनी धूल उठती है यहां पर इसी वैसे थोड़ा सा मुझे शीशे जोगा कोई भी गाड़ी निकले तो बंद करना पड़ता है अब लिया तो में रोड पे जिससे अच्छे से दोनों साइड देखना है उधर भी और इधर भी और यह हमने लेली आगे हां तो अ इस तेसकी स्पीड हुई और यह मैंने तीसरा गेर फिर से और देखो मैं लगाता किस तरीके से हूँ यह देखो कितने आराम से मतलब जहां खुद भी अपनी जगा वह खुद ही लेता रहेगा यह देखो यह हमारी स्पीड बढ़ी नीचे देखना नहीं इस तरह से आपको जो एक कौन सी स्पीड रहनी है पहला जो गेर था हमारा 10 पे 11 पे आपने दूसरा कर दिया फिर दूसरा जो गेर आपका चल रहा है आपने 18 19 20 की स्पीड फे 22 की स्पीड पर आपने लगा दी आपना तीसरा अब कर आप देख रहे मेरा यह भिलकुल नीचे की तरफ है जो क् प्रिपेर रहना है हमेशा कि गाड़ी जो हमारी कंट्रोल में रहे यह नहीं है आपको कहीं लग रहा है कि हां मैं नहीं हूं अभी इस कंडिशन में कि मैं 30 से उपर ले जो कोई बात नहीं कोई दिक्कत नहीं लेकिन गेर वही रखना कि जैसे अभी हमारा 21-22 पे हमने लगा दिया था तीसरा गेर अब यह चल रहा है आगे बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है अब यह हमने लगा दिया इससे आगे हम जा रहे हैं 2000 आरपिम चल रहा है यहां पर अब यह 5000 जैसे हुआ क्लच दबाया देखो गेर एक यह नीचे हो गया चौथा आ गया क्लच हमने सीधा ऐसे इतनी स्पीड से छोड़ दिया क्योंकि गाड़ी मोशन में और जब भी क्लच छोड़ दो गया पूरा छूटेगा जैसे यह चीज ऋट गया तब रेस दपी धीरे से यह चीजिज आपको करनी है यह रेस दवाने में आप फिरसे गाड़ी को स्पीड कम कर लो कोई बात नहीं प्र से गयर कमry लेना कोई दिक्कत नहीं लेकिन जो आपका गेर poems स्पीर के करनी है इस बाज़िए कि अज रच पीटर होट इस द है यह नीचे है ख्लत और रे साधम ये नींट यह चूट यह चूट है और रेस दवी यहीतू आपको अभी गाड़ी جआज में चल रही है कोई दिक्कत नी है उसकीं आप तीसरे चौथे तक पूरे तरह से धन ऑ तो उसके बाद आपको जो पांचवा गयर है उसमें भी कोई दिक्कत होगी नहीं कभी गाड़ी इस तरह से हम सीधी सीधी चलाते जा रहे हैं अब जैसे सामने से गाड़ी आ रही है हमें इधर लेना है तो हमें इनको जाने को रास्ता दे देना है कोई दिक्कत नहीं है रास्ता ले लीजे आप और फिर उसके बाद आगे बढ़िए गाड़ी को हमेशा अपनी साइड देखके चलाना इधर देखके नहीं चलाना ये चीज़ आप देखिए आपको अपनी साइड का अंदाज़ा हो जाएगा तो फिर आपको इधर का भी आटोमाइटिकली अंदाज़ा हो जाएगा कई लोग कहते हैं कि हां अपनी साइड लेकर चला हूं हां ठीक है अपनी साइड लेकर चलाने चाहिए लेकिन आप यह देखिए अपने इधर भी इतनी जगह आपको छोड़ नहीं है कि कोई एमरजंसी हो कुछ भी हो तो आपको इधर जगह मिल ज़ए अगर मैं पहले से इध लिए इस लाइन और इस लाइन के बिल्कु बीच में मैं ऐसे करके चल रहा हूं और इस तरह से आपको गाड़ी सीधा सीधा चलानी है अब हम लगाते हैं आगे पांचवा गेर पांचवा गेर करीब 40-42 की स्पीड पर मैं लगा दूंगा बाकि आपकी जो गाड़ी है वह आल आएगा वह आप 2500 पर चेंज कर दीजिए हम लेगा करीब 40-42 की स्पीड पर और हमने लगा दिया पांचवा गेर पांचवा गेर कैसे लगा चौथा यह था क्लस दबा ऐसे और इधर करके ऐसे बस सिंपल हमने गाड़ी फिर आगे बढ़ा दी हाथ हमारे इसी पोजिशन में दीरे दीरे गाड़ी यह नहीं है सीधा करते चलना है एक तरफ लिया और जैसे सीधा होने वाली है हलका सामने सीधा ले लिया इस तरह से आपको जो पांचो गेर हैं उनका खेल खेलना है उनके साथ खेलना है मैं चाहता स्टार्टिंग में ही आपको यह गेर बता देता ले इसलिए आपको बता रहा हूं जिससे आप गाड़ी कंट्रोल में रखें गाड़ी से पूरे हैबिचल हो जाए थोड़े चार-पांथ दिन पुराने हो जाए गाड़ी पर जिससे आप गाड़ी अच्छे से कंट्रोल कर पाए और इस तरह से आप पांचो जो गेर अब आपको मैं दूसरा लगाता हूं पहले से यह देखो अब मैं चला रहा हूं इस समय अब मालो मैं धीरे करते हुए यह ले लिया अब मैं यहां जज करूंगा जहां से मुझे आगे बढ़ानी है गाड़ी अब यहां पर मैं दूसरा लगा ले तो अगर यहां से बढ़ानी है यह मैं तुरंद यह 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 चीज़ आपको करनी है हमेशा आई होप आपको अंदाज़ा पूरा मिल गया होगा कि पहले से पहले गेर के ऊपर जब जाते हैं और कौन-कौन से पहर से कैसे कैसे यूटलाइज करना है कि गाड़ी हमारी बंद भी ना हो फिर से दुबारा उठ जाए और बिल्कुछ सही टाइम पर जहां में रोकनी है वहां पर रोक जाए मगारा है तो यही था इस वीडियो में प्र्टिस करते रहिए यह छीज़ जो मैं बता रहा हूं अ प्लीज लाइक करना वीडियो और सब्सक्राइब कर लेना संसकार इसे चैनल को जैनल आये है